नमस्कार दोस्तों, Shiv coaching classes YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज हम चर्चा करेंगे परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या। तो परमाणु संख्या क्या कहलाता है, इसके बारे में हम देखते हैं परिभाषा। तो किसी विशिष्ट तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को परमाणु संख्या कहा जाता है। किसी विशिष्ट तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को परमाणु संख्या कहा जाता है, अर्थात परमाणु की संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है। दोस्तों, आपको पता है कि कोई भी तत्व है उसमें जो प्रोटॉन की संख्या होती है इलेक्ट्रॉन के संख्या के बराबर होती है। कहने का मतलब कोई भी परमाणु है उसमें जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे। यदि प्रोटॉन की संख्या ज्ञात है तो परमाणु संख्या ज्ञात है, यदि प्रोटॉन की संख्या ज्ञात है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या। कहने का मतलब किसी तत्व के परमाणु संख्या, प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या तीनों बराबर होती हैं। यदि एक ज्ञात है तो हमें तीनों का मान पता हो जाना चाहिए। यदि हम द्रव्यमान संख्या की बात करें दोस्तों, तो किसी तत्व के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन व न्यूट्रॉन के संख्या का योग द्रव्यमान संख्या कहलाता है। अर्थात नाभिक में जो प्रोटॉन संख्या है और न्यूट्रॉन संख्या यदि इनका योग कर दें तो हमें द्रव्यमान संख्या प्राप्त हो जाता है। किसी तत्व के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन व न्यूट्रॉन के संख्या का योग द्रव्यमान संख्या कहलाता है। इसका सूत्र होता है दोस्तों, द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या धन न्यूट्रॉन की संख्या। कहने का मतलब प्रोटॉन के जगह यदि इलेक्ट्रॉन भी दिया हो तो हम इलेक्ट्रॉन की संख्या धन न्यूट्रॉन की संख्या कर सकते हैं, क्योंकि प्रोटॉन की संख्या का मान इलेक्ट्रॉन की संख्या के मान के बराबर होता है दोस्तों। तो इस प्रकार से यदि द्रव्यमान संख्या ज्ञात करना है हमको तो प्रोटॉन व न्यूट्रॉन की संख्या का योग करते हैं तो द्रव्यमान संख्या हमें ज्ञात हो जाता है। दोस्तों, आपको पता है कि यदि कोई परमाणु है, इसके नाभिक में दो चीज पाए जाते हैं, कौन कौन से, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तथा इनके कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन जो हैं बाह्यतम कक्षा में चक्कर लगाते हैं और नाभिक में प्रोटॉन व न्यूट्रॉन पाया जाता है। मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग ही क्या कहलाता है, द्रव्यमान संख्या। अब दोस्तों, यदि कोई द्रव्यमान संख्या दिया हो और यदि इलेक्ट्रॉन की संख्या हो तो प्रोटॉन की संख्या कैसे निकालेंगे? तो आपको पता है कि जो द्रव्यमान संख्या होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है।
और जो इलेक्ट्रॉन की संख्या है जैसे 11, सोडियम का इलेक्ट्रॉन की, सोडियम की इलेक्ट्रॉन कितनी होती हैं 11, तो इसमें प्रोटॉन भी कितने हो जाएंगे 11। अब दोस्तों पता है कि ये द्रव्यमान संख्या 23 है, तो न्यूट्रॉन कैसे निकालेंगे अपन? चूंकि द्रव्यमान संख्या जो होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग होता है, चूंकि प्रोटॉन यहाँ 11 है तो न्यूट्रॉन हम 23 में से घटा दें तो कितना हो जाएगा दोस्तों 12। इसी प्रकार यदि हम मैग्नीशियम की बात करें तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की संख्या बताई है कितनी है 12। यदि अपन इसमें प्रोटॉन की संख्या की बात करें तो इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या दोनों बराबर होती है। और यदि हम न्यूट्रॉन की संख्या बात करें तो चूंकि ये द्रव्यमान संख्या है, इसमें से हम इलेक्ट्रॉन की संख्या को घटा दें तो हमें प्राप्त हो जाएगा न्यूट्रॉन की संख्या। एक और एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, जैसे कि दिया है ब्रोमीन, इसका इलेक्ट्रॉन कितना दिया है अपने पास 35, ठीक है दोस्तों, तो प्रोटॉन भी कितना हो जाएगा 35, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या हमेशा क्या होता है बराबर होता है। और यदि बात करें हम न्यूट्रॉन की संख्या तो 85 में आप घटा दीजिए, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 45। इस प्रकार दोस्तों यदि द्रव्यमान संख्या ज्ञात हो और इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्ञात हो तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या हमें ऑटोमेटिक ज्ञात हो जाती है। दोस्तों इस प्रकार के ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन आ जाते हैं कि इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या दी हुई है तो न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कीजिए, या इलेक्ट्रॉन की संख्या दी हुई है और प्रोटॉन न्यूट्रॉन की संख्या दी हुई है तो आप द्रव्यमान संख्या ज्ञात कीजिए। कहने का मतलब किन्हीं दो वैल्यू को दे देता है और तीसरा वैल्यू पूछने के लिए आता है दोस्तों। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पे आप कंफ्यूज मत होइएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप में भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और किसी भी कंपटीशन एग्जाम के नज़रों में भी इस तरह के क्वेश्चन बनते रहते हैं। और दोस्तों रिटन एग्जाम की बात करें हम तो यदि आ जाता है परमाणु संख्या और परमाणु द्रव्यमान क्या कहलाता है, अर्थात द्रव्यमान संख्या क्या कहलाता है, तो इसके नज़र में भी आप इसको लिख सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से ये हमारा बेसिक केमिस्ट्री चल रहा है। जैसे हमें कमेंट में मिलता है हमें खुशी होती है और हम सभी विद्यार्थियों का कमेंट सुनते हैं दोस्तों। तो आप हमारे इस वीडियो को देखकर यदि आपको पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करें। और दोस्तों इस प्रकार से आपको किसी भी टॉपिक पर परेशानी हो तो कमेंट ज़रूर करें, या आपको यदि हमारा व्हाट्सअप नंबर पता ना हो तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं nine six eight five two nine nine one और फोर नाइन। दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, यदि आपको कोई परेशानी हो तो हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं और अपनी परेशानी को व्यक्त कर सकते हैं। दोस्तों आपकी परेशानी हम केमिस्ट्री हो या फिजिक्स, आप जिस टॉपिक पर कहेंगे ज़रूर हम वीडियो अपलोड करेंगे। धन्यवाद।